नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Jignesh है और आप देख सकते हैं ये हमारे पास में एक बत्तीस इंच की एलईडी और इसमें दोस्तों इंडिकेटर जो है लाइट वो नहीं आ रही है पावर की। यानी कि दोस्तों इसमें पावर सप्लाई में प्रॉब्लम हो सकता है या फिर सेकेंडरी साइड में भी प्रॉब्लम हो सकता है। क्या प्रॉब्लम है वो इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस पैनल को, बैक पैनल को मैं कवर को हटा लेता हूं। तो दोस्तों मैं इसको फटाफट से ओपन कर लेता हूं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो दोस्तों मैं अभी जो है इसको पावर ऑन करता हूँ और उसका वोल्टेज जो है तो चेक कर लेता हूँ कि वोल्टेज बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। तो वैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि वोल्टेज जो है अप डाउन हो रहा है, पाँच छः वोल्टेज आ रहा है। यानी कि दोस्तों पावर सेक्शन में प्रॉब्लम नहीं है, ये प्रॉब्लम आउट सेक्शन में ही होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों प्राइमरी में जो है काम कर रहा है, जो मॉसफेट है वो काम कर रहा है, तभी तो पावर सेकेंडरी में आ रहा है वोल्टेज। मतलब कि दोस्तों यहाँ पर कुछ शॉर्टिंग वगैरह होगी जिसको हमें हटाना है। तो अब हम चेक करेंगे कि इसमें क्या शॉर्ट शॉर्ट हुआ है। सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने बैक लाइट ड्राइवर पहले लगाया हुआ था, तो इसको हम हटा कर देख लेते हैं कि शायद इस ये ख़राब हो जाने की वजह से इसका वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है या फिर कोई कुछ और प्रॉब्लम है। तो पहले हम इसको यहाँ से रिमूव करेंगे, क्योंकि दोस्तों यहाँ से जो है ड्राइवर का मॉसफेट अगर शॉर्ट हो जाता है तो भी यहाँ पावर जो है वोल्टेज ड्रॉप हो गए, इसकी इसकी वजह से हम बाहर निकाल लिया है। सो आप देख सकते हैं ये ड्राइवर को मैंने अलग कर दिया है। अब हम चेक करते हैं इसमें वोल्टेज बन रहा है या फिर नहीं बन रहा है। सो फिर भी दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि वोल्टेज जो है पाँच वोल्टेज या चार वोल्टेज, इसका मतलब दोस्तों ड्राइवर भी सही होना चाहिए। और हम बाकी और चेक करेंगे तो हम सबसे पहले चेक करते हैं कि उसका जो है मेन कैपेसिटर के ऊपर चार्ज रहता है या फिर डिस्चार्ज हो रहा है, वो हम फिलहाल देख लेते हैं। सो तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर 200 वोल्टेज के करीब चार्ज हो रहा है। ये प्रॉब्लम दोस्तों पावर सप्लाई के वजह से भी आ सकती है और हमारे सेकेंडरी साइड में अगर कोई डायोड वगैरह कुछ शॉर्ट हो सकता है तब भी दोस्तों इसके अंदर जो है चार्ज रहेंगे। तो हम सबसे पहले वोल्टेज को डिस्चार्ज कर लेते हैं। गाइस मैं यहाँ से अभी वोल्टेज को डिस्चार्ज कर रहा हूँ। सो मेरे पास ये बल्ब है इसलिए मैं डिस्चार्ज कर रहा हूँ। तो गाइस डिस्चार्ज हो चुका है। अब हम चेक करते हैं कि सेकेंडरी साइड में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है ना। दोस्तों यहाँ पर तीन डायोड लगे हैं तो हम चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है दो डायोड शॉर्ट दिखा रहे हैं फिलहाल। इसको हम बाहर निकालेंगे, बाहर निकल कर हम चेक करेंगे क्योंकि सर्किट में फॉल्ट हो सकता है तब भी ये शॉर्ट हो सकता है। कुछ और वो शॉर्ट होने की वजह भी वजह से भी दोस्तों यहाँ पर डायोड जो है शॉर्ट दिखा सकता है। पहले तो हम दो डायोड को बाहर निकालते हैं।
तो गाइस हमें ये दो डायोड जो ख़राब है उसको बाहर निकालना है, तो मैं अभी निकाल लेता हूँ यहाँ से। दोनों में से एक ही ख़राब हो सकता है या फिर दोनों। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं ये डायोड जो है ख़राब नहीं है क्योंकि यहाँ पर शॉर्टेज नहीं बता रहा है हमको। सो गाइस ये डायोड जो है ख़राब नहीं है, दूसरा निकलता है। दोस्तों ये देख सकते हैं यहाँ पर ये डायोड भी ख़राब नहीं है, ये बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पर भी शॉर्ट हमको नहीं शो कर रहा है कंटिन्यूटी। तो देख सकते हैं ये हमारा मल्टीमीटर, और मैं यहाँ पर डायोड को दोनों एनोड और कैथोड पर लगाता हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये शॉर्ट नहीं बता रहा, यानी कि दोस्तों यहाँ पर कुछ और ख़राब हो सकता है तो वो भी हम चेक करते हैं। जहाँ पर डायोड लगे थे वहाँ पर हम चेक करते हैं यहाँ पर शॉर्टेज अभी है या फिर निकल चुका है। नहीं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है शॉर्ट अभी भी बता रहा है, यानी कि यहाँ पर कुछ और ही ख़राब हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर इस, यहाँ से जो डायोड हमने निकाले हैं ये दोस्तों ड्राइवर जो बैकलाइट ड्राइवर होता है उस सेक्शन का है। मतलब दोस्तों यहाँ पर जो है ये डायोड तो शॉर्ट नहीं है। अब यहाँ पर बचा है मॉसफेट। तो दोस्तों हम मॉसफेट को चेक करते हैं, देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर शॉर्ट है, यानी कि दोस्तों हमें अब इस मॉसफेट को बाहर निकाल कर चेक करना पड़ेगा, तभी पता चलेगा कि यहाँ पर जो है प्रॉब्लम कहाँ है, शॉर्ट मॉसफेट है या फिर और। तो पहले तो हम इस मॉसफेट को बाहर निकालेंगे।
D H.
तो दोस्तों मैंने जो है निकाल दिया है मॉसफेट को। अब हम चेक करते हैं कि सर्किट में से जो शॉर्टेज आ रहा था वो अभी निकला या फिर नहीं। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ से शॉर्टेज जो आ रहा था वो निकल चुका। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर हाई रेजिस्टेंस आ रहा है, यानी कि दोस्तों यहाँ पर अब शॉर्टेज, शॉर्टेज नहीं है। अब हम सप्लाई को ऑन करेंगे। अगर हम दोस्तों इस डायोड को यहाँ पर डालें या फिर नहीं डालें कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि दोस्तों बारह वोल्टेज का जो शॉर्ट की डायोड है यहाँ पर अभी भी है। और ये जो मैंने दो डायोड निकाले हैं ये ड्राइवर का, ये इस ड्राइवर सेक्शन के लिए, के लिए थे, तो मैंने इसको अभी नहीं लगाएँगे, फिर भी चल जाएगा, क्योंकि दोस्तों बैकलाइट ड्राइवर जो है यहाँ पर लगा हुआ है ऑलरेडी और उससे हम बारह वोल्ट की सप्लाई दे रहे थे यहाँ से। तब अब हम दोस्तों चेक करते हैं कि वोल्टेज बनता है या फिर नहीं। तो गाइस आप देख सकते हैं कि यहाँ पर फिर से ये वोल्टेज अप डाउन हो रहा है, यानी कि दोस्तों प्रॉब्लम हमारा पावर सेक्शन में ही है। ठीक है दोस्तों, तो हम, हम इस पावर सप्लाई के प्राइमरी सेक्शन में देखना पड़ेगा कि प्रॉब्लम कहाँ से है, देख सकते हैं। तो दोस्तों मैं अभी इस डायोड को फिर से वहाँ पर लगा देता हूँ जहाँ जहाँ से निकाले थे, और वैसे भी हम नहीं डालेंगे फिर भी चलेगा। यहाँ से मॉसफेट को निकाल दिया है, मॉसफेट शॉर्ट था।
अब दोस्तों हमें जो हमारा प्राइमरी सेक्शन है उसको repair करना है। इसके लिए दोस्तों मैं पावर सप्लाई मॉड्यूल का यूज़ करूंगा क्योंकि यहाँ से छोटे छोटे कंपोनेंट को चेक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो गाइस इसके लिए हम उस मॉसफेट को निकाल देंगे और देख सकते हैं मेरे पास में ये पाँच से चौबीस वोल्ट तक का मॉड्यूल मॉड्यूल है, इससे हमको repair करेंगे। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको तो यहाँ से जो मॉसफेट लगा है उसको रिमूव करना है, बाहर निकाल देना है। उसके बाद इसको हम कनेक्ट करते हैं इस, इस प्राइमरी सेक्शन में। बाद में देखते देखते हैं दोस्तों कि वोल्टेज बनते हैं या फिर नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर ये प्रीसेट लगा है, इसका जो प्रीसेट कम ही रखें, ठीक है। जो यहाँ पर जो वेरिएबल रजिस्टर लगा है उसको ताकि मतलब कम से कम कर लें ताकि ज़्यादा वोल्टेज आउटपुट में नहीं निकले। हम यहाँ से मॉसफेट को निकाल लेते हैं। सो गाइस देख सकते हैं ये मॉसफेट मैंने बाहर निकाल लिया। अभी हम उस मॉड्यूल को लगाएंगे जो हमारा चार पिन वाला मॉड्यूलर है। तो दोस्तों इसको आपको कनेक्ट करना नहीं आता है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है जो कि आपको आई बटन पर दिखेगा, वहाँ से आप वीडियो को देख सकते हैं। ये चार वायर वाला मॉड्यूल कैसे कैसे लगाते हैं टेस्ट के लिए सब फिलहाल तो यहाँ पर। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर दो केबल्स हैं, और ब्लैक और रेड। ये दोस्तों प्राइमरी में लगेंगे और ये हमारे सेकेंडरी में लगेंगे, ठीक है। ये जो हमारा मॉस्केट मॉसफेट का जो सीओस होता है वहाँ पर लगेगा, ट्रेन बोल सकते हैं आप, ट्रेन। और ये हमारा ग्राउंड है और ये येलो वाला केबल जो है हमारे सेकेंडरी में लगेगा बारह वोल्ट के पॉजिटिव के पास, ये हमारे नेगेटिव। अभी मैं कनेक्ट कर लेता हूँ दोस्तों। मैंने अभी फ़िलहाल तो चेक करने के लिए ऐसे ही लगा दिया है, बाद में अच्छा अच्छी अच्छी तरीके से सेट कर दूंगा। सो फिलहाल तो मैं चेक करता हूँ जो मैंने ऐसे ही लगा दिया है दोस्तों। अभी मैं उसको ऑन कर रहा हूँ। हाँ, अभी वोल्टेज आते हैं या फिर नहीं आते हैं वो चेक करते हैं। दोस्तों आ चुके हैं वोल्टेज, आप देख सकते हो कि 12 वोल्ट जो है आ चुके हैं। मैंने इस मॉड्यूल का 12 वोल्ट सेट किए थे पहले ही से ही, तो मुझे सेट करने नहीं पड़े, नहीं तो ये मिनिमम 5 वोल्ट पर रहता है। उसके बाद आप प्रीसेट को घुमा के वोल्टेज को सेट कर सकते हो। तो आप देख सकते हैं दोस्तों वोल्टेज आ चुके हैं और जो हमारा लाइट है वो भी आ चुका है यहाँ पर। तो दोस्तों अभी जो है मैं उसको अच्छी तरह से, से सेट कर देता हूँ। के बाद हम बैकलाइट का ड्राइवर को भी जोड़ देंगे, बाद में चेक करेंगे एलईडी हमारा ऑन होता है या फिर नहीं। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने कनेक्ट कर लिया है और अच्छी तरह से सेट कर दिया है। यहाँ पर साइड पर देख सकते हैं मैंने जो है यहाँ पर अच्छी तरह से लगा दिया है, ये अभी हिल नहीं रहा क्योंकि मैंने जो है दोस्तों डबल टेप से यहाँ से कनेक्ट कर दिया है, यानी कि डबल टेप से चिपका दिया है और अच्छी तरह से नीचे टच नहीं हो इसे तर, ऐसी तरीके से यहाँ पर जो मैंने लगा दिया है। और अब हम चेक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं जो हमारा ड्राइवर जो है यहाँ उसका भी कनेक्शन कर दिया है। अब दोस्तों हम चेक करेंगे कि जो हमारा सेट है ये ऑन होता है या फिर नहीं। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो कोई जो एलईडी है वो आ गई है। बैकलाइट भी दोस्तों आप देख सकते हो कि आ चुकी है बैकलाइट। अब बैकलाइट शायद नहीं दिखेगी क्योंकि यहाँ पे हॉल जो है वहाँ पर दिख रही है। यहाँ पे लूज है उसको मैं सही कर दूंगा फिलहाल। तो यहाँ पर इसकी वजह से बैकलाइट।
देखिए दोस्तों मैंने अच्छी तरह से सारा कनेक्ट कर लिया है। अब हम ऑन करता करते हैं दोस्तों। देखिए आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ब्लू स्क्रीन आ चुकी है, आप देख सकते हो, और हमारा सेट जो है ओके हो चुका है।
Know that they fly, know that they ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly. Know that they fly, know that they ride or die. CJ Ike, they ain't no longer about. They ain't no longer about. They ain't no longer about, about. CJ Ike, they ain't no longer about.